नए साल यानी साल 2024 के पहले महीने यानी जनवरी में kark rashi की कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, उनका मंथली Rashifal क्या कहता है, इस बारे में इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने वाले हैं। साथ ही साथ साल 2024 में तीन घटनाएं kark rashi वालों के साथ में घटित हो रही है। kark rashi पे अभी शनि की ढैया भी लगी है, उसके बावजूद भी तीन घटनाएं कहीं ना कहीं kark rashi वालों के जीवन में साल 2024 में घटित हो रही है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले साल 2024 की समस्त kark rashi वालों को हार्दिक शुभकामनाएं। माता करे आपके सभी कार्य साल 2024 के अंदर सफल हो। चलिए सबसे पहले हम जानते हैं तीन बड़ी घटनाएं साल 2024 में kark rashi के साथ क्या घटित हो रही है। पहला, साल 2024 की जब मित्रों हम कुंडली बनाते हैं, जिसे हम वर्षेश कुंडली कहा जाता है, तो उसके अनुसार बुध और शुक्र आपके पंचम भाव में साल 2024 में विराजमान है। यानी कि जो शादीशुदा हैं उनको थोड़ा सावधानी साल 2024 में बरतनी पड़ेगी। यानी लव एंड रिलेशन की नई मित्रता के योग आपके बनते हैं। यदि आप कुंवारे हैं तो आपके लिए कोई बात नहीं, आपके शादी के योग, आपके नए रिलेशन के योग साल 2024 में पंचम में शुक्र होने से बन रहे हैं। लेकिन यदि आप शादीशुदा हैं तो भाई आपको अपने मन पे कंट्रोल करना पड़ेगा, नहीं तो आपके एक्स्ट्रा मैरिटल योग भी बन रहे हैं साल 2024 के अंदर। साथ ही साथ साल 2024 में नया कला का शौक आप पे जागृत होगा। आप कोई नृत्य संगीत की ट्रेनिंग लेने वाले हैं, गाना बजाने वाले हैं, या चित्रकारी का या वीडियोग्राफी का आपके अंदर शौक जागृत जागृत होगा। साथ ही साथ देखा जाए साल 2024 में kark rashi वाले किसी जानवर को पालने वाले हैं, कुत्ता बिल्ली पे आपका शौक जागृत होगा, उसका पालन पोषण करने वाले हैं। दूसरी घटना के बारे में बात करें तो वो होगी नौकरी में। नौकरी भाव में सूर्य और मंगल दोनों साल 2024 में बैठे हैं, रोचक योग का निर्माण करा रहे हैं। यानी kark rashi को ऊंचा पद साल 2024 में मिल सकता है। सरकारी वाद विवाद या सरकारी पेंडिंग डिसीजन आपके फेवर में आ सकता है। सरकारी नौकरी के आपके योग बनते हैं, या फिर आपको कोई सरकारी अवार्ड मिल सकता है, या नौकरी में आपके किए गए प्रयास के लिए आपको कोई अवार्ड दिया जा सकता है। तो कुल मिला के नौकरी में तो भाई आप शिखर को चूमने वाले हैं, यानी नौकरी में आपको साल 2024 में बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तीसरा अगर देखा जाए तो गुरु आपके पंचम, गुरु की जो पांचवी दृष्टि है आपके धन भाव में लग रही है, यानी कि साल 2024 में विदेशों से आपको इनकम प्राप्त होगी, या नदी के किनारे या पानी के किनारे में आपका बड़ा भाग्योदय होगा या आपको वहां से कोई धन या बड़ा ऑर्डर मिलने वाला है और खासकर फरवरी से लेकर अक्टूबर में आप खूब धन कमाने वाले हैं। तो गुरु की पंचम दृष्टि आपके लिए बड़ी लाभकर है। बाकी और डिटेल में आप जानना चाहते हैं कि व्यापार में क्या होगा, नौकरी में कब कब क्या होने वाला है, तो उसके लिए ये वीडियो हमने बना चुके हैं पहले से ही, YouTube में अपलोड भी है, 15-16 मिनट की वीडियो अपलोड है, आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा। तो वहां पर आपको कर्क राशि साल 2024 में आपको क्लिक करके डिटेल में मित्रों वीडियो देखिएगा। चलिए अब बात करते हैं जनवरी के महीने में कि साल 2024 आपका कैसा रहने वाला है। पहले स्वास्थ्य के बारे में चर्चा करने से पहले ये जनवरी की मासिक कुंडली आ रही है। चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में, केतु आपके तृतीय भाव में विराजमान है, सूर्य और बुध आपके पंचम में, छठे भाव में सूर्य और मंगल विराजमान है और शनि आपके अष्टम भाव में विराजमान है। तो सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो जनवरी के महीने में यानी पूरा जनवरी का महीना आपके पानी की यात्रा के योग बनते हैं और मन से आप कोई बड़ा रेजुलेशन या बड़ा प्रण लेने वाले हैं, बुरी आदतों पे कंट्रोल करने वाले हैं, यानी कि बड़ा आप कुछ करने वाले हैं जनवरी के महीने में। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो दो भागों में कर्क राशि की बढ़ती है। एक तारीख से लेकर 17 जनवरी तक आपको खूब धन मिलने वाला है, यानी कि तीन जगह से छोटे मोटे धन लाभ आपको मिल रहे हैं। पहला, माता पिता से कोई धन, कोई गिफ्ट मिलने वाला है। दूसरा, आपके भाई बहन या मित्र भी आपकी हेल्प करने वाले हैं या आपको कोई धन देने वाला है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ तीसरा, रुका हुआ क्लाइंटों से मार्केट में फंसा हुआ धन आपको मिलने वाला है। यानी 17 जनवरी तक तीन छोटे बड़े लाभ kark rashi को मिलने वाले हैं। 18 तारीख से 31 जनवरी तक देखा जाए सूर्य का ट्रांजिट मकर राशि में होगा, थोड़ा धन के लिए स्ट्रगल आपका बढ़ जाएगा, यानी धन कमाने के लिए आपकी बहस भी होगी, अधिक मेहनत आपको करनी पड़ेगी, सरकारी भुगतान चालान का आ, की पेनल्टी आपको भुगतनी पड़ेगी, लेकिन कहीं ना कहीं आप धन कमा पाएंगे, लेकिन खर्चा भी 18 तारीख के बाद आपका ज़्यादा रहेगा। यानी आपका देखा जाए धन के लिए 17 तारीख तक बहुत अच्छा और 17 के बाद थोड़े खर्चे भी आपके बढ़ने वाले हैं। अब बात करें कर्क राशि के पारिवारिक जीवन की, तो जनवरी के महीने में परिवार के साथ में आप किसी पार्टी फंक्शन में जाने वाले हैं या पार्टी में शरीक होने वाले हैं। भाई बहन, माता पिता, मित्रों से आपके रिलेशन जनवरी में अच्छे रहेंगे। साथ ही साथ देखा जाए तो परिवार का कोई सदस्य कोई बड़ी खुशखबरी आपको देने वाला है। तो कुल मिला के पारिवारिक जीवन जनवरी में बहुत बहुत अच्छा है।
अब बात करते हैं kark rashi वाले उनकी जिनकी छोटी या बड़ी संतान है, तो संतान पक्ष के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो पंचम भाव में शुक्र और बुध एक साथ होने से जो बड़ी संतान है, 18 प्लस संतान है, वो तो मित्र के साथ में घूमने जा सकती है जनवरी के महीने में, और साथ ही साथ नया जॉब का ऑफर बड़ी संतान को मिलेगा। संतान काम से रिलेटेड बड़ी खुशखबरी देगा, यानी संतान पक्ष से भी जनवरी अच्छी है। छोटी संतान के बारे में बात करें तो विद्या में परफॉर्मेंस जबरदस्त रहेगा, रिपोर्ट कार्ड बहुत अच्छी रहेगी, टीचर तारीफ करेगी छोटी संतान की, और संतान से खुश होकर आप उनको कोई गिफ्ट देने वाले हैं। तो छोटी हो बड़ी संतान हो, जनवरी का महीना अच्छा है। अब बात कर लेते हैं विद्यार्थी स्टूडेंट के लिए साल का पहला महीना कैसा है। तो पहले महीने में मित्रों के साथ में घूमने जाने के योग नजर आ रहे हैं, पार्टी में जाने के योग नजर आ रहे हैं, हंसी ठहाके मारने के योग नजर आ रहे हैं। वहीं पर वाहन पे आपका वाहन अचानक होगा खराब, वाहन आपको देगा धोखा, वाहन पे आपका खर्चा भी बढ़ रहा है। करियर में कोई बड़ी सफलता आपके हाथ आएगी, करियर में आपको कोई खुशखबरी प्राप्त होगी। साथ ही साथ खान पीन की लापरवाही के कारण, ठंडा खाने के कारण ईएनटी समस्या, पेट की प्रॉब्लम से भी जनवरी में ग्रसित रहेंगे, यानी कि कुछ अच्छा कुछ बुरा रिजल्ट आपको जनवरी में मिलेगा। अब बात करते हैं नौकरी वालों की, जो नौकरी करते हैं तो 1 तारीख से 6 जनवरी तक सब कुछ नॉर्मल होगा। थोड़ी सी ऑफिस मित्रों के साथ में जाकर आप पार्टी कर सकते हैं, लेकिन कार्यभार नॉर्मल रहेगा। 7 तारीख से 31 जनवरी के बीच में देखा जाए तो इस समय पे बड़ा परिवर्तन है, बुध का ट्रांजिट है, बॉस बड़ा ऐलान करने वाला है ऑफिस के अंदर, जो ऐलान करेगा उसमें आपको कुछ लाभ होने वाला है। ऑफिस से कुछ सुख सुविधाओं का लाभ आपको मिलेगा। अच्छी सेल आपकी 8 तारीख के बाद होगी, यानी कि नौकरी के लिए 8 जनवरी के बाद स्थिति बहुत अच्छी है। अब बात करें दाम्पत्य जीवन की, और दाम्पत्य जीवन में भी सबसे पहले बात करें प्रेमी प्रेमिका लव कपल के बारे में, तो ये महीना दो भागों में बढ़ेगा, यानी कि 1 तारीख से लेकर 7 जनवरी तक पार्टनर के नेचर में बड़ा बदलाव आएगा। पार्टनर के साथ में घूमने जाने का मौका मिलेगा, पार्टी या कुछ वक्त बिताने का मौका मिलेगा। 8 तारीख से 31 जनवरी के बीच में जैसे ही बुध का ट्रांजिट, ट्रांजिट होगा, बुध धनु राशि में जाएंगे, पार्टनर के घर में जबरदस्त टेंशन का माहौल रहेगा। पार्टनर थोड़ा घर की परेशानी से थोड़ा सा विचलित भी रहेगा, परेशान भी रहेगा। बात करें पति पत्नी की, तो पूरा जनवरी का महीना 1 से लेकर 31 जनवरी तक परिवार के साथ में पूजा पाठ दान धर्म वाला रहेगा। आ, किसी सिद्ध मंदिर में जाने का योग पार्टनर के साथ में बन रहा है। पार्टनर दैनिक जिम्मेवारी में थोड़ा बिजी रहेगा, यानी जनवरी का महीना पूजा पाठ वाला रहेगा। थोड़ा बहुत आप अगल बगल में घूम भी सकते हैं, मॉल में घूम सकते हैं, बाकी बहुत बिजी शेड्यूल आप, आपका भी और आपके पार्टनर का भी, पति पत्नी का रहने वाला है। अब बात करें उनकी जो व्यापार करते हैं, तो भाई व्यापार में देखा जाए तो दसम भाव में बृहस्पति बैठे हुए हैं, तो जनवरी में कोई बड़ी डील क्रैक हो सकती है, बड़ा काम आपको मिल सकता है, अचानक से पुराने ग्राहक पुराने ऑर्डर आपको मिल सकते हैं। संस्थान के अंदर पूजा पाठ भी रहेगा, यानी जनवरी का महीना बड़ी पॉजिटिव वाइब वाला आपका रहेगा। जनवरी के महीने में आपके काम में बड़ी अच्छी वृद्धि होगी। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए जनवरी का महीना अच्छा रहेगा। और मित्रों, यदि आप मेरा मासिक मंथली राशिफल देखते हैं या फिर साप्ताहिक राशिफल देखते हैं फेसबुक के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, तो आपसे एक गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपने सब्सक्राइब किया है, नोटिफिकेशन आइकन यानी बेल आइकन को ऑन नहीं किया है तो ऑन कर ले, क्योंकि हमारी ज्योतिष की अधिकतर अपडेट आप तक नहीं पहुंच पा रही है, आपकी ये शिकायत रहती है, तो आपको बेल आइकन को ऑल में ऑन करना है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।